हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आइए आज बात करते हैं यूनियन कैबिनेट ने जो एक पेंशन स्कीम अप्रूव किया है, unified pension scheme government employees के लिए। तो आइए बात करते हैं क्या है ये और इसको क्यों लाने की ज़रूरत पड़ी सरकार को। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 2000 में एनपीएस लाया गया, national pension scheme. Old pension OPS को हटाकर उसके जगह एनपीएस को लाया गया, जिसमें कि एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करती है, गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है। और फिर इसके अनुसार जो है ये क्या है, एक मार्केट लिंक्ड है और इसमें पेंशन की कोई श्योरिटी नहीं थी कि कितनी मिलेगी नहीं मिलेगी। तो इन सभी चीज़ों को लेकर के लगातार वाइड स्प्रेड डिमांड था कि एक एश्योर्ड पेंशन जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिले। तो उसी, उन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए unified pension scheme लाया गया है। अब इसमें आइए बात करते हैं कि क्या-क्या है इसमें। तो ये जो है एक कमेटी कंस्टिट्यूट की गई थी, जो है आपका कैबिनेट सेक्रेटरी स्वामीनाथन जी के चेयरमैनशिप में, और उन्होंने लगभग 100 मीटिंग किया डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ और सभी स्टेट के साथ। साथ ही साथ आरबीआई और वर्ल्ड बैंक से भी इसको कंसल्टेशन को एक्सटेंड किया, उनसे भी बात किया और रिकमेंड किया a unified pension scheme UPS. और आज कैबिनेट ने इसको अप्रूव कर दिया है, जिसे कि 1 अप्रैल 2025 को इम्प्लीमेंट किया जाएगा या कहें कि फ्यूचर में इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो इसमें किन-किन मुद्दों पर बात की गई है, क्या है इसके 5 पिलर्स, आइए उस पर बात करते हैं। पहला और जो मोस्ट सिग्निफिकेंट पिलर है वो है एश्योर्ड पेंशन, जो कि प्राइमरी डिमांड था गवर्नमेंट एम्प्लॉय का कि गारंटीड पोस्ट रिटायरमेंट इनकम हो। तो इसमें जो है बात की गई है पेंशन की, फैमिली पेंशन की, एश्योर्ड मिनिमम पेंशन की। अब एश्योर्ड पेंशन कितना मिलेगा, तो इस नए स्कीम के तहत रिटायरी जो है वो रिसीव करेंगे pension amount 50% of their average basic pay from last 12 month of service before superannuation. मतलब रिटायरमेंट के आखिरी साल में 12 महीने का जो उनका सैलरी होगा उसका एवरेज का 50% पेंशन के रूप में मिलेगा, और ये केवल उन्हीं को मिलेगा जिन्होंने मिनिमम 25 साल का सर्विस कंप्लीट किया है।
या अगर किसी ने 25 साल से कम लेकिन 10 साल से अधिक सर्विस किया है तो उसको प्रोपोर्शन में पेंशन दिया जाएगा सर्विस लेंथ के अनुसार। एश्योर्ड फैमिली पेंशन क्या है? तो इसमें जो है फैमिली जो है वो रिसीव करेगी पेंशन 60 परसेंट, जो पेंशन एम्प्लॉय को मिल रहा था उसका 60 percent immediately before their death. तो इससे क्या हो रहा है कि फाइनेंशियल सिक्योरिटी एम्प्लॉय डिपेंडेंट को भी मिल रहा है। उसके बाद है एश्योर्ड मिनिमम पेंशन। तो एश्योर्ड मिनिमम पेंशन जो है वो दस हज़ार पर मंथ है, जिन्होंने जिस एम्प्लॉय ने कम से कम दस साल काम किया है। तो ये जो है सिग्निफिकेंटली किसको, किसके लिए है, जिनकी की सैलरी कम है। तो एश्योर्ड पेंशन मिनिमम पेंशन में क्या होगा, दस हज़ार तो मिलना ही है और बाकी डिपेंड करेगा कि उनकी क्या एलिजिबिलिटी बनती है। तो इन्हीं सब चीज़ों पर आज चर्चा की गई है यूनियन कैबिनेट में। अगर इसमें बात करें कि बेनिफिशरीज कितने हैं तो लगभग तेईस लाख गवर्नमेंट एम्प्लॉय, और अगर स्टेट भी इसको ऑप्ट करती है तो नब्बे लाख एम्प्लॉय को इससे फ़ायदा होगा। और साथ ही साथ यह पेंशन, इसमें कुछ और चीज़ों पर बात की गई है, तो आइए मैं उस पर भी चर्चा कर लेता हूँ। एक तो इसमें जो है फिफ्टी परसेंट जो जो पेंशन की बात की गई है, इसमें जो है आपका चाहे फैमिली पेंशन हो, चाहे एश्योर्ड पेंशन एम्प्लॉय को, चाहे मिनिमम एश्योर्ड पेंशन हो, सभी में डीए जो है मिलेगा, डीए के अनुसार वो मिलेगा। और ये all India consumer price index for industrial worker as in the serving employee, इसके अनुसार, इसके इंडेक्स के अनुसार मिलेगा। साथ ही साथ लमसम पेमेंट रिटायरमेंट के समय ग्रेजुएटी के अलावा भी मिलेगा। अब ये लमसम क्या है, तो one tenth of the monthly emolument pay plus DA as on date of superannuation for every completed six month of the service. तो मतलब हर छः माह के कंप्लीटेशन के बाद सैलरी का एक बटा दस जो है आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। और अगर किसी ने अगर तीस साल सर्विस किया तो उसको छः महीने की सैलरी उस समय के अनुसार उसको मिलेगी। इसको सीधे सीधे कहें तो इसका मतलब यही होगा। तो यही सारी बातें जो है ब्रीफ की गई है यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा आज। तो देखिए आगे इस पर क्या और चीज़ें निकल कर आती हैं और क्या होता है। बाकी जो है कैबिनेट ने तो unified pension scheme जो है वो अप्रूव कर दिया है। बाकी विस्तार से और चीज़ें जब आगे निकल कर आएंगी तो पता चलेगा। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके बता सकते सकते हैं। साथ ही चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।